lambi gardan wali chatori nanand ki mehandi.
सुबह सुबह सोते सोते शेफाली को बिस्तर पर खाने की खुशबू आती है और नींद में कहती है।
हम्म, ये खुशबू कहाँ से आ रही है? ये तो पास्ते की खुशबू है। ये कहकर नींद में शेफाली रसोई की तरफ आती है और अपनी लंबी गर्दन से आलिया के पीछे से खाने को सूंघती है। आहा, वाह भाभी, आपने मेरा फेवरेट पास्ता बनाया है, अब तो मजा आएगा। शेफाली की लंबी गर्दन देखकर और उसकी आवाज सुनकर अचानक से भाभी आलिया डर जाती है। आह! शेफाली दीदी, ये आप क्या कर रही हैं? ऐसे सुबह सुबह कोई डराता है क्या पीछे से आकर? और अपनी लंबी गर्दन को नॉर्मल गर्दन में रखा करो। कितनी बार मना किया है, डर लगता है। सॉरी भाभी, पर क्या करूं, मुझे इतनी तेज खुशबू आई कि मेरी नाक मेरी गर्दन को यहां तक ले आई। अरे बेलुड़ी, शर्म कर ले, अब तू बड़ी हो गई है। माना कि तेरे पास गर्दन लंबी करने की ताकत है जन्म से ही, पर ऐसे करेगी तो हर कोई नॉर्मल लड़की नहीं, तुझे चुड़ैल ही समझेगा। हाँ माँ, मैं बड़ी हो गई हूँ, अब तो मत मारो। काम भी ऐसे मत किया कर, शादी होने वाली है तेरी, ढंग में रह ले। ठीक है माँ, मैं अब से नहीं करूंगी, पर आप जानती हो आपकी बेटी कितनी चटोरी है, खुशबूदार चीजों के सामने ही मेरी गर्दन लंबी हो जाती है। तो फिर अपनी नाक पर चिमटी लगाने लग जा। आउच माँ, दर्द हो रही है मेरी नाक। तभी आलिया अपनी नंद की नाक से चिमटी निकाल देती है। कोई बात नहीं माँ जी, एकदम से चीजें काबू में नहीं आती हैं, धीरे धीरे दीदी संभल जाएंगी। Thanks भाभी, अब मुझे पास्ता दे दीजिए, बहुत भूख लग रही है। जाकर पहले नहा ले, वरना पास्ता का एक दाना नहीं दूंगी। अच्छा ठीक है। हे भगवान, बहू मुझे तो समझ नहीं आता कि मैंने इतनी लंबी गर्दन वाली बेटी को जन्म कैसे दे दिया। अब ये इसके कंट्रोल में है कि ये कब गर्दन लंबी कर सकती है और खाना इसकी कमजोरी है। तू जानती है दो रिश्ते आए थे और उनके सामने भी इसने लंबी गर्दन कर दी थी और सब खराब हो गया। ऐसे तो ये शादी नहीं कर पाएगी। माँ जी आप चिंता मत कीजिए, मैं अपनी नंद जी की शादी करवा कर रहूंगी। कुछ देर बाद सब बैठकर खाना खाते हैं। दिन गुजरते हैं। शेफाली अक्सर खाने की खुशबू सूंघ कर कभी अपनी रसोई में पहुंच जाती तो कभी पड़ोसन की खिड़की से उनकी रसोई में झांका करती थी और फिर खाने को खाकर ही रहती थी। एक दिन टीवी देखते देखते उसे पड़ोसन के घर से खुशबू आती है। आहा, ओए होए होए होए, ये खुशबू, लगता है ललिता आंटी के घर पर शाही पनीर बन रहा है। अब तो मुझसे रहा नहीं जा रहा, उसको तो मुझे खाना ही खाना है, अगर नहीं मिला तो खुशबू से पेट भर लूंगी। सोफे पर बैठे बैठे शेफाली पड़ोसन की खिड़की से उससे शाही पनीर बनाते हुए देखती है और कहती है, ललिता आंटी, आपके शाही पनीर की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, क्या आप मुझे कटोरी देंगी?
ये आवाज कहाँ से आई? ललिता खिड़की की तरफ देखती है तो शेफाली की गर्दन देखकर बेहद डर जाती है। उसकी चिल्लाने की आवाज से शेफाली वापस घर चली जाती है। कुछ देर बाद ललिता आती है। क, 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 केतकी, तो, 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 तो तेरी बेटी, तेरी बेटी की लंबी गर्दन हो जाती है। तेरी बेटी कोई चुड़ैल जादूगरनी है क्या? हे भगवान, अब इस लड़की ने क्या कर दिया? क्या बोली तू? क, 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 कुछ नहीं, तुझे कोई गलतफहमी हुई होगी ललिता। ये तो क्या बोल रही है? मेरी बेटी के बारे में तूने कुछ देखा? हाँ, तेरी बेटी लंबी गर्दन करके मुझसे शाही पनीर मांग रही थी। मेरी बेटी ऐसे कैसे कर पाएगी? लगता है तू सपने देख रही है, रसोई में खड़े होकर ख्याली पुलाव बना रही है। जा जाकर आराम कर। आज तो बाल बाल बच गई। शायद तू ठीक कहती है। फिर ललिता चली जाती है, जिसके बाद केतकी अपनी बेटी को बहुत डांटती है कि वह यह हरकत करना छोड़ दे। कुछ दिन बाद उसे देखने लड़के वाले आते हैं। बहुत संस्कारी बनाकर शेफाली सोफे पर बैठी थी। भाभी, मैं कैसे कंट्रोल करूं, मेरे सामने समोसे रखे हुए हैं, प्लीज इन्हें हटा लो ना। दीदी थोड़ी देर बर्दाश्त कर लो, वरना कचरा हो जाएगा। लड़का बहुत अच्छा है, थोड़ी देर बस सब्र कर लो। अरे अरे नंद भाभी, क्या गुपचुप कर रही हैं, जरा हमें भी बताओ। नहीं कुछ नहीं, वो दीदी थोड़ा घबरा रही थी ना। वैसे लड़का तो हमें पसंद आया। हमारी नंद जी आपको कैसी लगी? मुझे भी अपने बेटे के लिए आपकी नंद बहुत पसंद आई। चलो चलो अच्छी बात है। खैर आप दोनों कुछ खा भी लीजिए।
जी बिल्कुल।
माँ बेटे दोनों समोसा उठाकर खाते हैं। ये देखकर शेफाली के मुंह में पानी आता है और लास्ट के दो समोसे को देखकर शेफाली अपनी लंबी गर्दन करके समोसे को घूरती है और उठाकर खा लेती है। उसकी लंबी गर्दन देखकर उन माँ बेटों के होश उड़ जाते हैं और वह डर कर जाते जाते कहते हैं, हे भगवान, ये मैं कैसी लड़की से अपने बेटे की शादी करने वाली थी। अच्छा हुआ मुझे पता चल गया, ये तो कोई चुड़ैल डायन सी है, भागो। अरे ऐसा कुछ नहीं है, आप जरा सुनिए तो। आंटी जी रुकिए, राघव जी आप तो सुनिए। दीदी भगा दिया ना आपने, सारा मामला सेट हो गया था। कुछ नहीं होगा इस लड़की का, मेरी छाती पर ही पड़ी रहेगी हमेशा। माफ कर दीजिए, मैंने जानबूझकर नहीं किया है। शेफाली की इस हरकत से केतकी उससे नाराज हो जाती है। फिर आलिया दोनों को समझाती है और कुछ दिनों में शेफाली को समझा बुझाकर अमित नाम के लड़के का रिश्ता देखती है, जहां उन दोनों का रिश्ता तय हो जाता है और घर में शादी की तैयारियों में मेहंदी की रस्म होती है, जहां सब नाच गा रहे थे।
आखिर तूने जो मुझसे वादा किया था कर दिखाया। मेरी बेटी की शादी हो रही है आज, मैं बहुत नाचूंगी। ओ तेरे हाथ विच मेहंदी दा रंग खिला है, तुझे सपनों दा चंगा महबूब मिला है। मेरी बन्नो प्यारी प्यारी, सारी दुनिया से वो न्यारी, इस डोली में तू ले जा डोलिया। माँ कितनी खुश हैं। Thank you भाभी। अरे ये खुशबू कहाँ से आ रही है? पानी पूरी, मुझे पानी पूरी खानी है, अब तो जाना पड़ेगा। शेफाली वहीं से खड़े खड़े पानी पूरी वाले के पास पहुंच जाती है जो उसके घर के दरवाजे पर था, और कहती है, ओ पानी पूरी वाले भैया, मेरे हाथों में मेहंदी लगी है, जरा पानी पूरी खिलाना मुंह में।
चुड़ैल।
अरे भैया डरो मत, जल्दी खिलाओ ना गोलगप्पे। तभी डर कर पानी पूरी वाला उसे पानी पूरी खिलाता है। उसकी ये हरकत देखकर आसपास के लोग हैरान हो जाते हैं। हे भगवान, ये लड़की मानेगी नहीं। आप सब मुझे क्षमा कीजिए, डरिए मत, मेरी बेटी बिल्कुल ठीक है, उसकी गर्दन ज्यादा ही फ्लेक्सिबल है। शेफाली अंदर चल। फिर शेफाली अपनी गर्दन अंदर कर लेती है। दो दिन बाद शेफाली सुंदर सी दुल्हन के जोड़े में तैयार हो जाती है। दीदी, अब आपकी कुछ देर में अमित से शादी हो जाएगी। वहां अपनी लंबी गर्दन मत दिखाना, अपनी चटोरी जुबान को संभाल कर रखना, वरना जितना आज तक किया है सब बेकार हो जाएगा। समझी तू? आप फिक्र मत कीजिए, आज मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूंगी। माँ, आप खाने पर ढक्कन लगवा देना ताकि उसकी खुशबू ना आए। शेफाली मंडप में अमित के साथ बैठी थी, जहां पंडित जी मंत्र पढ़ रहे थे। तभी खाने की खुशबू आने लगती है। नहीं नहीं नहीं, आज मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। कंट्रोल कर शेफाली, कंट्रोल कर। पता नहीं मुझे चाउमीन की खुशबू क्यों आ रही है।
क्या हुआ? तुम इतना हिल क्यों रही हो और नाक पर हाथ क्यों रख रखी हो? तबीयत ठीक है?
जी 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 ठीक है। शेफाली ठीक से बैठी थी, पर कुछ देर बाद अपनी लंबी गर्दन को ऊपर कर लेती है और चाउमीन की खुशबू सूंघने लगती है। मंडप में मौजूद सभी लोग शेफाली की लंबी गर्दन को देखते हैं। ये क्या, आपकी बेटी की इतनी लंबी गर्दन है? नहीं, अब मैं अपने बेटे की शादी इससे नहीं करवाऊंगी। पता नहीं कौन सी जादूगरनी है।
ओह my God.
देखिए, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, ये रिश्ता मत तोड़िए। मेरी बेटी ना चुड़ैल है ना जादूगरनी, वो पैदा ही लंबी गर्दन की हुई थी। नहीं, हमें आपकी कोई बात नहीं सुननी है। ये कहने के बाद दोनों माँ बेटे जाते हैं कि अचानक से शॉर्ट सर्किट से आसपास आग लग जाती है। किसी को समझ नहीं आता आग कहाँ लगी है। तभी शेफाली अपनी लंबी गर्दन से शॉर्ट सर्किट की जगह को ढूंढती है और बिजली कनेक्शन को बंद करवा देती है। आग पर पानी डालती है, जिससे सब लोगों की जान बच जाती है।
दीदी ठीक तो है ना? शुक्र है सबकी जान बच गई। आपकी लंबी गर्दन की वजह से आज कितने लोग बच गए। शुक्रिया भाभी, लेकिन मेरी लंबी गर्दन मेरे लिए श्राप है, क्योंकि मेरी शादी टूट गई। मैं ऐसे ही रहूंगी हमेशा।
नहीं शेफाली, मुझे तुम्हें कोई कमी नहीं दिखाई देती है, बल्कि तुमने तो सबकी जान बचाई है। सिर्फ इतनी सी वजह से मैं तुमसे रिश्ता नहीं तोड़ सकता। तुम दिल की बहुत अच्छी हो। माँ, मैं शेफाली से ही शादी करूंगा, वरना नहीं।
मुझे गर्व है बेटा, तूने बहू को समझा। मुझे माफ कर दे बहू, मैं तुझे अपने घर लेकर चलूंगी बेटी बनाकर। मतलब मेरी शादी हो रही है। बल्ले बल्ले, शाबा शाबा, शुक्रिया, आपने मुझे अपना लिया। ये सुनकर केतकी और आलिया एक दूसरे को गले लगाते हैं। फिर शेफाली की अमित के साथ धूमधाम से शादी हो जाती है और वह अपने ससुराल में जाकर खुशी खुशी रहने लगती है। जय अम्बे गौरी मैया, जय श्यामा गौरी, तुमको निश दिन ध्यावत मैया जी को निश दिन ध्यावत हरि ब्रह्मा शिवरी, जय माँ दुर्गा। लक्ष्मी अभी पूजा कर ही रही थी, तभी उसकी सास सुशीला आवाज लगाती है। लक्ष्मी, अरे ओ लक्ष्मी, अरे ओ मेरी बांझ बहू कहाँ मर रही है? आज की सुबह मुझ बुढ़िया को चाय मिलेगी कि नहीं? बस लाई माँ जी। लक्ष्मी चाय बनाकर सुशीला को डरते डरते चाय देती है। माँ जी चाय। क्यों री करमजली, चाय बनाने में इतनी देर कैसे हुई? वो माँ जी, मैं माँ दुर्गा की पूजा कर रही थी। अरे छोड़ क्यों नहीं देती तू ये ढकोसला? तुझे क्या लगता है तेरे झूठ मूठ के भक्ति का दिखावा करने से माँ दुर्गा तुझ बांझ की गोद भर देंगी? कभी नहीं। मेरे ही कर्म फूटे थे जो मैं तुझ जैसी बांझ को ब्याह कर बहू बनाकर ले आई। सास के दिए बांझ होने का ताना लक्ष्मी के दिल में घाव की तरह लगता है। उसकी आंखों के आंसू भर आते हैं। तभी मोहन कहता है,
माँ तुम क्यों इस बेचारी को हर वक्त कोसती रहती हो? अगर लक्ष्मी माँ नहीं बन पाई तो इसमें इसकी क्या गलती है?
ये सुनकर सुशीला झूठ मूठ का रोते हुए कहती है, हाँ सारी गलती तो मेरी ही है। पद्मा की बहू को एक साल भी नहीं हुआ ब्याह कर और उसको बेटा हो गया। क्या मेरे मन में नहीं तरसता कि मैं भी दादी बनूं, मेरा भी पोता हो? मैं जानती हूँ माँ जी, मेरी वजह से आपको बहुत बातें सुनाई पड़ती हैं, मगर मुझे अपनी माँ दुर्गा पर पूरा भरोसा है, एक दिन वो मेरी सूनी गोद जरूर भरेंगी। हाँ जी सुनिए, कल से माँ दुर्गा की नौ दिन की नवरात्रि शुरू हो रही है। मुझे थोड़े पैसे दे दीजिए, कलश स्थापना का सामान लाना है।
लक्ष्मी, मेरे पास ज्यादा पैसे नहीं है, जो है यही है, रख लो।
पैसे लेकर लक्ष्मी बाजार जाने लगती है, तभी गांव की औरतें उसे देखकर बातें बनाने लगती हैं। हाँ, न जाने सवेरे सवेरे किस बांझ का मनहूस चेहरा देख लिया। चल रही चंपा यहाँ से, वैसे भी तू माँ बनने वाली है, ऐसे में इस बांझ का परछावां तुझ पर पड़ना बिल्कुल भी ठीक नहीं।
हाँ हाँ चल ललिता। ये सब सुनकर लक्ष्मी उदास मन से बाजार आ जाती है और नवरात्रि कलश स्थापना के लिए नारियल, फल, फूल, चुनरी खरीद कर घर लाती है और नवरात्रि की सुबह पूरा घर द्वार अच्छे से लीप पोत कर वो श्रद्धा भक्ति के साथ कलश स्थापना करके दुख भरे दिल से कहती है, माँ दुर्गा, आप तो जगत जननी हो, अगर आपके लिए मुझ गरीब बहू की भक्ति सच्ची है तो मेरी गोद भर दो माँ, मुझे भी माँ बनने का सुख दो। इतने में कोई दरवाजा खटखटाता है। लक्ष्मी बाहर आकर देखती है तो दरवाजे पर नौ छोटी छोटी बच्चियां खड़ी होती हैं। कौन हो तुम सब?
मेरा नाम दुर्गा है और ये आठों मेरी बहन है, वैष्णवी, गौरी, अम्बा, चंद्र।
दुर्गा एक के बाद एक अपनी बहनों के नाम बताती है। तभी सबसे छोटी अंबा कहती है,
माँ, हमारा इस दुनिया में कोई नहीं है, हमारे पास रहने को घर भी नहीं है, ना खाने को खाना, बहुत भूख लगी है, कुछ खिला दो ना माँ, हमें अपने साथ अपने घर में रख लो ना।
माँ सुनकर वो गरीब बहू बच्चियों को अपने गले से लगा लेती है और उन्हें घर में ले आती है और अपने हाथों से उन्हें खाना खिलाती है। शाम को जब मोहन काम से लौटकर घर आता है तो सुशीला कलेश मचाते हुए कहती है,
देख ले मोहन, माँ की बातें तो तुझे बहुत बुरी लगती है ना, मगर देख तेरी पत्नी ने इन राह चलती लड़कियों को घर में रख लिया।
माँ ठीक कह रही है लक्ष्मी, इस गरीबी में यहाँ हमारा अपने खाने का ठिकाना नहीं है, हम इन नौ बच्चियों को कहाँ से खिलाएंगे?
देखिए जी, मुझे नहीं पता मुझ बदनसीब बांझ की सूनी गोद कभी भरेगी या नहीं, मगर इन नौ बच्चियों को मुझसे अलग मत कीजिए। न जाने क्यों मुझे इनमें माँ दुर्गा के नौ रूप दिखाई देते हैं। अपनी पत्नी में उमड़ी ममता देखकर मोहन उन बच्चों को घर में ही रहने देता है, मगर नवरात्रि के दूसरे दिन ही उन बच्चियों को माता निकल आती है। ये देखकर सुशीला अपनी गरीब बहू को कोसने लगती है,
हे राम, देख ले करमजली, इन बच्चियों ने तुझको माँ कहा था, इसलिए माँ दुर्गा का प्रकोप इन बच्चियों के शरीर में माता बनकर निकल आया है। अगर ये बच्चियां मर जाएंगी तो इसका पाप तेरे ही सर पर पड़ेगा।
ये सुनकर लक्ष्मी माँ दुर्गा के मंदिर जाकर अपना सर पटक पटक कर बहुत रोती है। क्यों माँ क्यों, एक तो तुमने मुझे माँ बनने का सुख नहीं दिया और मैंने उन नौ बच्चियों पर अपनी थोड़ी सी ममता क्या लुटा दी। तुमने ये क्या किया माँ, उन बच्चियों को ठीक कर दो, भले मुझे माता निकल आए। इसके बाद लक्ष्मी घर जाने लगती है। तभी उसे मंदिर की सीढ़ी पर सत्तर से अस्सी साल की बुढ़िया बैठी दिखाई देती है, जो उसे कहती है,
रो मत बेटी, माँ पर भरोसा रखो, क्योंकि माँ अपने भक्त को सबसे ज्यादा प्यार करती हैं, परीक्षा भी उसी की लेती हैं। उन बच्चियों को गुड़हल के फूलों के बिछौने पर सुलाओ, वो ठीक हो जाएंगी।
बेचारी गरीब लक्ष्मी निर्जला नवरात्रि का व्रत किए हुए इधर उधर से गुड़हल के फूल इकट्ठा करके घर लाकर नौ बच्चियों के लिए बिस्तर बनाती है और एक माँ की तरह रातों की नींद गवाकर वो गरीब बहू उनके लिए माँ दुर्गा से विनती करती है और उनकी देखभाल भी करती है। इस तरह से सात दिन बीत जाते हैं और सभी ठीक हो जाती हैं। लक्ष्मी अपनी नौ बेटियों के साथ मिलकर रोते हुए माँ दुर्गा की जोत बाती करती है। मेरी अखियों के सामने ही रहना ओ शेरों वाली जगदम्बे, ओ मेरी अखियों के सामने ही रहना ओ शेरों वाली जगदम्बे। धन्यवाद माँ, दुर्गा माँ, आपने मेरी बेटियों को ठीक कर दिया। दुर्गा, अम्बा, गौरी, वैष्णवी, माँ का आशीर्वाद लो। मगर माँ, हमें दुर्गा माँ के आशीर्वाद की क्या जरूरत है? माँ, हम तो खुद ही देवियां हैं। वैष्णवी, ऐसा नहीं कहते बेटी, क्योंकि माँ दुर्गा जैसा इस दुनिया में और दूसरा कोई नहीं है।
मगर माँ, नवरात्रि के दिन नौ कन्याओं को ही तो कंजक खिलाया जाता है और उनकी पूजा भी की जाती है, तो हम भी तो माँ दुर्गा ही हुए ना। माँ, दो दिन बाद नवरात्रि है, आप हमें कंजक खिलाओगी ना? हमें पूरी हलवा और चने का प्रसाद खाना बहुत पसंद है।
लक्ष्मी अपनी नौ बेटियों को ममता भरी आंखों से देख कर कहती है, हाँ मेरी बच्चियों, माँ तुम सबको पेट भरकर पूरी हलवा चने का प्रसाद खिलाएंगी। इसी तरह से नवरात्रि के आठ दिन हो जाते हैं। सुनिए, कल नवरात्रि है, कन्याओं को कंजक खिलाने के लिए प्रसाद का सामान लाना है, थोड़े पैसे दे दीजिए।
मुझे माफ कर दो लक्ष्मी, साहब दो दिनों के लिए बाहर गए हैं, उनके आने के बाद ही पैसे मिलेंगे।
हे माँ अम्बे, बिना पैसों के मैं कंजक का पूरी हलवा कैसे बनाऊंगी? लक्ष्मी राशन लेने लाला के पास आती है, मगर लाला उसे वहां से भगा देता है। लक्ष्मी आंखों में आंसू लिए सभी के घर का दरवाजा खटखटाती है, मगर कोई उसकी मदद नहीं करता। नवरात्रि के दिन लक्ष्मी उदास मन से माँ दुर्गा के आगे बैठी होती है। तभी उसकी नौ बिटिया पूरी हलवा बनाने का सामान लेकर अंदर आती हैं। किसी के हाथ में आटा, किसी के सूजी, तो किसी के हाथ में घी, चीनी, पंचमेवा, केले, नारियल होते हैं।
देखो माँ, आपकी बेटियां सामान ले आई। माँ जल्दी से पूरी हलवा बना लो।
लक्ष्मी अपने आंसू पोंछकर प्रसाद बनाकर माँ दुर्गा को भोग लगाती है। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गाएं भारती ओ मैया, हम सब उतारे तेरी आरती। जयकारा माँ शेरा वाली दा, बोल सांचे दरबार की
जय।
इसके बाद लक्ष्मी और मोहन अपने नौ बेटियों को कंजक खिलाना शुरू करते हैं। वो सब एक लाइन में बैठ जाती हैं, जहां मोहन जैसे ही एक बच्ची के पांव धोता तो सभी के पैर भीग जाते हैं। ऐसे ही लक्ष्मी के साथ भी होता है। जैसे ही वो एक कन्या को तिलक लगाकर कलावा बांधती है तो बाकी के आठ लड़कियों को भी तिलक लग जाता है। अजी ये क्या हो रहा है? हमने तो सिर्फ अभी एक ही बेटी के पांव धोए और तिलक लगाया, मगर ये आठों के साथ क्यों हो रहा है? माँ प्रसाद दो ना, भूख लगी है। हाँ माँ, पूरी हलवा दो ना, हम सभी को भूख लगी है। फिर दोनों पति पत्नी माता रानी का नाम लेते हुए उन्हें प्रसाद परोसते हैं।
जय मां वैष्णवी।
जय माँ वैष्णवी। लक्ष्मी की नौ बेटियां खुशी के साथ मांग मांग कर पूरी हलवा खाती जाती हैं, जिसके बाद देखते ही देखते वो माँ दुर्गा के नौ रूप लेकर माँ दुर्गा में समा जाती हैं। हे माँ दुर्गा, आप मुझ गरीब बहू के घर आपके दर्शन पाकर मेरा जीवन सफल हुआ। माँ जगदम्बे, मैं धन्य हुई माँ, आपने मुझ अभागिन को इतना बड़ा सौभाग्य दिया। पिछले नौ दिनों से आप मेरी बेटी बनकर मेरे साथ रह रही थी। लक्ष्मी, तुम्हारे मन में मेरे लिए अटूट श्रद्धा भक्ति देखकर मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ। इसके बाद नौ देवियां अपनी शक्ति से बालक अष्टपुंज प्रकट करती हैं, जो कि एक बड़ी ही सुंदर बच्ची में बन जाता है। ये लो लक्ष्मी, ये बच्ची हम नौ देवियों के दैविक वरदान से बनी है, इसलिए इसका नाम तुम देवांशी रखना। गरीब लक्ष्मी की श्रद्धा भक्ति के बदले माँ दुर्गा उसे माँ बनने का सुख देने के साथ उस गरीब बहू के घर को धन धान्य से भर देती है। माँ दुर्गा की दया से लक्ष्मी का टूटा बिखरा हुआ घर बस जाता है और अब गांव के लोग लक्ष्मी को ताना देना छोड़कर उसकी तरह माँ दुर्गा की भक्ति करते हैं।